असलाम लेकुम दोस्तों कैसे हैं आप लोग सब उमीद है कि आप लोग सब खेरिद से होंगे मैं बिल्ला के फजल करम से बिल्कुल ठीक हूं चल देख सब्सक्राइब कर लें आप आई शलार्फ्ट चालें यूके को और आजए मेरे साथ जी तो दोस्तों मैंने आप लोगों चिकन तिका की मैडिनेशन के बारे में बताया था कि किस तरह से चिकन तिका की मैडिनेशन की जाती है अकर आप लोगोंने वो वीडियो नहीं देखी तो जल्दी जल्दी जाएं आप लोग मेरे चानल पर और जाकर देखें चिकन तिका मैडिनेशन की वीडियो यह है जी अ पानी चोड़ दिया था और यह देखे चिकन पे कितना प्यारा सा मसाला लग गया है और इस फॉर्मे में एक पीस करके जो है वह चिकन का निकाल लूँगी यहां पे हमें पीजा ट्रे की जुड़त होगी पीजा ट्रे की क्योंकि हमने इसको रखना है अब ऑवन में पीजा ट जी दोस्तों वन बाई वन आपने एक एक पीस करके निकाल लें और अच्छे से जो है वो पीजा ट्वे पे आप रखतें और यह भी करम करम है कि इसी फॉर्म में आपने जो है वो इनको आवन में रखना है जंडा नहीं करना जी तो यहां पे यह बचा हुआ जो मसाला था मेरा यह मैं अच्छी तरह से अपने पीसिस पे लगा रही हूँ चिकन के पीसिस पे और यह मेरी बचे वी मेरिनेशन थी इसको अगर आप लगाएंगी तो ज़्यादा जो है वच्छा टेस्ट आएगा यह देखिए आप मैंने इस्तमाल किया है चिली फ्लेक्स का इस तरह से आपने चिली फ्लेक्स को डाल देना है अपने चिकन दिका पर और बात में आपने इस्तमाल करना है चार्ट मसाले का थोड़ा सा आपने चार्ट मसाला भी छिर्क देना है और इसको आपने ओवन में बेक करने के लिए रखना है पीज से 25 मिंट के लिए 180 डिग्री पे और इनको लाइट कॉल्चन ब्राउन आपने कर लेना है यह देखिए अब मैं थोड़ा सा चार्ट मसाले के इस्तमाल कर रही हूँ बहुत ही मज़े का यह बनता है चिकन तिक्का उमीद है कि आपके वेसे भी बहुत सदा पसंद आएगी चल्दे जल्दे जाएं सबस्क्राइब करें आईशन लाइफस्टाल इन यूकिको जी यह देखिए जी दोस्तों चिकन तिक्का हमारा बिलकुल रेड़ी है यह देखिए कितना प्यादा लाइट कॉल्टन प्राउन इस पे कलर आया है और यह बहुत ही अच्छा सा बन जाता है उमीद है कि आपको रेसिपी बहुत जाता पसंद आई होगी और फुल रेसिपी के लिए आप जाए मेरे चैनल पर और मेरी देखें वीडियो और उसमें आपको लास में मिल जाएगी चिकन तिक्का मेरी नेशन की वीडियो और जल्दे जल्दे जाएं सबस्क्राइब करें आईशा लाइपस चालें यूगे को और मेरी साथ रहें और खुश रहें और अलाहाफीज